हाई गाईस, वेलकम बैक टू स्वातका सार कुकिंग चैनल और आज मैं लेकर आए हूँ इन कच्ची फल्लियों को खाने का एक दूसरा तरीका जिससे ये और ज्यादा टेस्टी लगने वाली है तो मैंने पानी में इसे भिगा कर धो लिया है अच्छे से रब करके क्योंकि थोड़ी मिट्टियां होती है इस पे ये प्रोसेजर मैंने दो बार किया है और साथी साथ कुछ खराब फल्ली के जो दानी दिख रहे हूं या छोटे छोटे हों उसे हटा देंगे इस तरह से पानी में उपर आ जाता है फल्ली फिर हम उपर से इसे उठा कर कुकर में डालेंगे क्योंकि इसकी मिट्टियां कुछ होती है वो नीचे-नीचे बैट जाती है तो इस तरह से मैंने प्रैसर कुकर पे ये फल्लिया निकाल ली है इस पे मैंने डाला है दो गलास प वली बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है एक वर आप बनाएंगे तो आपको ज़रूर पसंद आने वाला है अब आप देखेंगे कि इस तरह से इसके सैल बहुत आसानी से निकल आते हैं और इसको छिलने में भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होना है अब इसे दबा के मैं आपको दिखा देती हूँ यह इस तरह से बॉइल हुआ हुआ है तो यह बहुत ज़्यादा भी मैसी नहीं हुआ है इसी तरह से ही इसे करने इसे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा इसे आप इसी तरह से खा सकते हैं साथ ही आप इसकी अन्य रेसिपी भी बना सकते हैं, जैसे कि सैलेट या फिर चाट और यदि आप चाहते ही कि मैं इसकी रेसिपी आपको बना के बताऊं आगे, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं साथ ही लाइक सब्सक्राइब करना ना भूली बाई बाई